हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होंगे, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। तो कल मैं गई थी भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग और वहाँ से मैं ये दो रुद्राक्ष खरीद के लेके आई हूँ, एक मेरे भाई के लिए, एक अपने लिए। तो ये देखो, ये दो रुद्राक्ष हैं जो कि इस शेप में है और आप कहोगे, दीदी, ये कैसे रुद्राक्ष है? एक्चुअली रुद्राक्ष रियल में यही होते हैं और अब इसको हम पानी में डालेंगे और जो भी रुद्राक्ष निकलेगा वो हमारी किस्मत है कि इसमें एक मुखी निकलता है, दो मुखी निकलता है, तीन मुखी निकलता है, चार मुखी निकलता है। पेड़ पे रुद्राक्ष जो है वो ऐसे ही लगते हैं जैसे ये आपको दिख रहे हैं। तो कल हम भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग गए थे तो वहाँ से ये दो खरीद के लेके आए हैं। तो देखो, पेड़ पे रुद्राक्ष ऐसे ही लगेंगे। अब हम इसको गर्म पानी में डालेंगे और गर्म पानी में डालने के बाद जो इसके ऊपर का जो ये कवर है ये निकल जाएगा। ये सारा प्रोसीजर मैं आप लोगों को आपके आँखों के सामने करके दिखाऊँगी और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि इन दोनों रुद्राक्षों में से कौन से रुद्राक्ष निकले हैं। तो क्या आप लोग ये सब देखने के लिए तैयार हैं? तो फिर आ जाइए। रुद्राक्ष अब मैं गर्म पानी में डालने वाली हूँ और आप लोगों के सामने मैं दिखाऊँगी कि इसमें से मुझे कौन से रुद्राक्ष प्राप्त हुए हैं, अर्थात कौन सा मुखी रुद्राक्ष प्राप्त हुआ है। और आज है सावन की शिवरात्रि और मैं फिर इसको शिवलिंग से स्पर्श करूँगी और उसके बाद आज ही कोशिश करूँगी कि गले में तो धारण नहीं हो सकता because धागा वगैरह डालना पड़ेगा, लेकिन शिवलिंग से स्पर्श करके इनको चार्ज ज़रूर कर लूँगी। वैसे तो रुद्राक्ष को चार्ज करने की आवश्यकता नहीं होती है, ये अपने आप में ही चार्ज होता है, लेकिन अगर ये शिवलिंग से स्पर्श हो जाए तो इनकी जो पावर होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो चलो अब मैं इनमें से रुद्राक्ष निकाल के दिखाती हूँ। एकदम साफ़ पानी लिया है, एकदम साफ़ पानी है। तो इसमें अब मैं ये दोनों रुद्राक्ष डालने वाली हूँ और इस पानी को अब मैं गैस पे लगाने वाली हूँ। तो चलो इसको गैस पे रखते हैं और ये दोनों रुद्राक्ष मैंने पानी में डाल दिए हैं और थोड़ी देर पानी को गर्म होने देंगे और फिर देखते हैं क्या रिज़ल्ट मिलता है। रहा मैंने दोनों रुद्राक्ष इसमें डाल दिए हैं और पानी इस टाइम पे गर्म चल रहा है तो अभी ये गलेगा। ये जो ऊपर का ये बहुत ठोस है ना, गैस पे मैंने चढ़ा दिए तो ये गलेगा। चलो इसको गलने देती हूँ और उसके बाद देखती हूँ कि क्या निकल के आता है। गए हैं और पानी आप लोग देख सकते हो कितना गर्म हो गया है। तो एक बार सबसे पहले मैं देखती हूँ कि कुछ प्रोसीजर हुआ कि नहीं हुआ। हाँ ये थोड़ी सॉफ्ट हो गई है, लगता है। देखो पानी कितना गर्म हो गया, भाप तक निकल रही है और ये सॉफ्ट होने लग गया है। तो सबसे पहले मैं इसको बंद कर देती हूँ और गर्म पानी में कुछ देर पड़े रहने देती हूँ, उसको ढक देती हूँ। देखते हैं रुद्राक्षों का क्या हाल है। तो ये देखिए, ये ऑलमोस्ट गल गया है क्योंकि जो फॉक है वो इतना जा रहा है। पानी अभी भी वार्म है। हाँ ये देखिए फॉक बिल्कुल इसमें से निकल गया है। पानी अभी भी गर्म है, थोड़ी देर और पड़े रहने देते हैं और उसके बाद फिर इसको क्लीन करेंगे। फाइनली पानी भी अब ठंडा हो चुका है। इतना ठंडा हो गया कि मैं अपना हाथ डाल सकती हूँ और ये भी बहुत अच्छे तरीके से फूल गए हैं। इनफैक्ट निकल रहे हैं अब ये फूल फूल के आप ये लोग देख रहे होगे। तो चलो अब इसको लेके चलते हैं और निकालते हैं और देखते हैं क्या प्रोसीजर होता है। साथ ही के साथ एक साफ़ ब्रुश ले लिया है मैंने, ये रहा। तो ये टूल है हमारे रुद्राक्ष को निकालने के। तो चलो आप निकालो भैया, चलो भैया निकालते हैं इसको, निकालो हाँ हाथ से निकालो और इसको पूरा फिनिश करो, छीलो इसको।
हाथ से?
आप लोग एक्साइटेड हो कि नहीं मुझे कमेंट्स करके बताया। I am too much excited कि क्या निकलने वाला है। देख रहे हो आप लोग, रुद्राक्ष निकलने वाला है। इस पानी को भी हम फेंकेंगे नहीं, इस पानी को हम गमले में डाल देंगे, क्योंकि रुद्राक्ष भगवान की आँखों से प्रकट हुआ है। तो इस पानी को भी हम फेंकने वाले नहीं हैं, क्योंकि रुद्राक्ष भी आँखों से प्रकट हुआ है भगवान शिव की। और ये देखो, आप लोग लाइव देख रहे हो रुद्राक्ष। बुरुश से साफ कर लेंगे भैया, दूसरा निकालो। एक रुद्राक्ष निकल चुका है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो, इसको थोड़ा सा ब्रुश से साफ करने की आवश्यकता है। अभी कितना मुखी है कितना मुखी नहीं है ये मैं अभी आपको बताऊंगी गिन के, लेकिन अभी मैं ब्रुश से साफ करूंगी। आप लोग लाइव देख रहे हो रुद्राक्ष को इस समय पर। अभी दूसरा रुद्राक्ष छिल रहा है, उसके बाद इसको हम ब्रुश से क्लीन करेंगे। पहले इस पानी को मैं डाल के आ जाऊंगी गमले में, फिर दूसरा पानी लेके आऊंगी और उसके बाद फिर हम ब्रुश का उपयोग करके इसको क्लीन करेंगे। और आज मैंने आप लोगों के सामने लाइव दिखाया है ये। ये देखिए मेरे हाथ में दो रुद्राक्ष हैं और इस पानी को सबसे पहले मैं चेंज करके आती हूँ और उसके बाद फिर मैं ब्रुश से इसको क्लीन करती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें कितने मुखी रुद्राक्ष की प्राप्ति हुई है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि तीन दो पाँच और तीन दो पाँच, मेरे को लगता है कि दोनों ही पांच मुखी रुद्राक्ष है, लेकिन फिर भी एक बार क्लीन कर लेते हैं और देख के पता चलता है कि आखिर क्या आया है। तो आप लोग देख रहे हैं मैं साफ पानी लेके आ गई, रुद्राक्ष ये रखे हुए हैं। तो अब इन दोनों रुद्राक्ष को मैं पानी में डाल रही हूँ, उसके बाद मैं ब्रुश से इन दोनों को क्लीन करूंगी। चलिए भैया स्टार्ट हो जाइए। आप लोगों के सामने लाइव में सब कुछ कर रही हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि हाँ भाई ये रियल रुद्राक्ष ही है। ये अब हम ब्रुश से इसको पूरी तरीके से क्लीन कर रहे हैं। ये देखो मेरी बेटी यहाँ पे खेल रही है। हेलो बेबी, हेलो। और ये क्लीन चल रहे हैं। अगर आप लोग पूछोगे कि ये किस प्राइस के पड़े हैं, तो वैसे ये हमें दो सौ रुपये का एक दे रही थी, लेकिन हमने उनसे बार्गेनिंग करी और हमें ये सौ रुपये का एक पड़ा है। सौ रुपये का एक हमें प्राप्त हुआ है। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है कि ये ओरिजिनल ही होंगे, क्योंकि हमने अपने आंखों के सामने से इसको निकाला है, तो तो ये हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल होंगे। बाकी ऐसे निकले हुए भी रखे थे, जैसे ये हो रहा है ना वैसे निकला हुआ भी रखा था, लेकिन हम लोगों ने वो नहीं लिए क्योंकि उनकी कोई गारंटी नहीं होती है कि वो ओरिजिनल होंगे कि नहीं होंगे। इनको हमने लाइव अपने हाथों से निकाला है और इनमें हमारा श्रम भी इत्यादि भी लगा है। तो ये देखिए बन रहा है आप लोगों के सामने रुद्राक्ष। तो ये देखिए ये पूरा रुद्राक्ष निकल चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ कैसे पता चलेगा कौन सा मुखी। ये देखो एक दो तीन चार पांच, मतलब इसके पांच मुंह आप लोगों को दिख रहे होंगे। एक दो तीन चार पांच, अर्थात ये पांच मुखी रुद्राक्ष है। और यहाँ से पड़ता है धागा और यहाँ से निकल जाता है। पीछे से भी मैं आप लोगों को एक बार दिखा देती हूँ। ये पांच मुखी रुद्राक्ष आप लोग देख रहे होगे, एक एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये पंचमुखी रुद्राक्ष है और ये बहुत सुंदर लग रहा है आप लोगों को। रियल रुद्राक्ष इस समय पे मेरे हाथ में है और मैं इसकी एनर्जी जो है वो फील कर पा रही हूँ। रुद्राक्ष की अपनी एक अलग एनर्जी होती है।
ये मतलब ये ये पाँच नहीं है कुछ कम हमें दिख रहा है तो ये सॉरी ये छोटा दिख रहा है मतलब।
ये देखिए पंचमुखी रुद्राक्ष। तो ये देखिए दूसरा रुद्राक्ष भी साफ हो चुका है। पानी कुछ इस प्रकार से हो चुका है, एकदम गंदा हो चुका है पानी। और ये दूसरा रुद्राक्ष है जो भी साफ हो चुका है। चलो अब हम इसको नोटिस करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। बेसिकली पांच मुखी है, ये भी पंचमुखी है। पीछे से भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, एकदम क्लियर दिखेगा आपको पांच मुखी। पांच मुख आपको इसके दिख रहे हैं। मैं अगर आपको दिखाऊं, एक ये वाला मुख आपको दिख रहा होगा, दो, तीन, चार, पांच। तो ये है पंचमुखी रुद्राक्ष है।
आपको समझ में आ रहा है पाँच?
और ये दोनों पंचमुखी रुद्राक्ष है। और ये देखिए यहाँ पर ये छेद है जो कि बहुत नॉर्मल है, एक सुई भी घुसेड़ेंगे तब भी निकल आएगा इजीली। तो ये है पंचमुखी रुद्राक्ष, दोनों के दोनों हमारे निकले हैं पंचमुखी रुद्राक्ष।
ये भी इनको चाहिए।
तो दोनों के दोनों तो पंचमुखी रुद्राक्ष हमारे निकले हैं। तो चलिए अब इनको आज हम शिवलिंग से स्पर्श करेंगे, टच करेंगे और उसके बाद फिर हम लोग इसको धारण करेंगे। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol. आप सभी को श्रावण शिवरात्रि की अनंत और अनंत शुभकामनाएं।